बीती 3 जून को जुमे की नमाज के बाद कानपूर में उपद्रब दता हिंसा के कारण प्रदेश भर में हाई अलर्ट जारी किया गया था शुक्रवार को होने वाली जुमे की नमाज को लेकर प्रशासन खासी तैयारियों के बीच सतर्क नजर आया जिसके चलते शुक्रवार को मत्रवा में सकुषल नमाज को संपन करा गया जिसके बाद प्रशासन ने राहत की सास ली कानपुर हिंसा के बाद मतुरा में पुलिस एलर्ट मोड पर है प्रशाशन एलर्ट मोड पर है अभी जुमे की नवाज अदा होकर चुकी है किस प्रकार की विवस्ता रही हमारे साथ इस समय मौजूद है सिटी मजिस्टेट साब और सीओ सिटी मतुरा साब जिन से हम जानकारी करेंगे किस प्रकार की विवस्ताओं के बीच आज सकोसल नवाज संपन की गई है जी सर बहुत-बहुत स्वागत है आपका आज किस प्रकार विवस्ताएं रही सर आज गंगा दशेरा की विवस्ताओं रही जो के आज आपने सुबह दोरा किया किस प्रकार रही विवस्ताओं आज गंगा दशेरा की विवस्ताओं ठीक थी और जो भी वहाँ पर असनान करने वाले लोग आए अपना असनान करके जो भी अपने पूजा पाट किये जो भी उनका आयोजन रहा अपना करके गए और सब बेशेराइब थी वहापने दन्यवाज सर आपका शुक्रिया कोनों ही तोहार थे और किस प्रकार संपन हुए जानकारी करते हैं सर देखे सकुषल नमाज संपन हुई है सभी नमाजी अपने अपने गंतविस्थान पर सकुषल पहुंच चुके हैं पुलीस अलाट मोड पर रही और जो भी नेसेसरी मेजर से सभी लिए गए सभी स्टेकोल सभी होकर चुका है तो किस प्रकार रही विवस्था वह भी सकुषल संपन हुआ है सारे उसके भी सेकुरिटी मेजर्स लिए गए गए तो गंगा दशेहरा के भी सकुषल आयोजन मत्रा में हो गया है दर्शकों आपको बताते चलें कि कानपूर हिंसा के बाद मत्रा पुले प्रशाशन के द्वारा जैसा कि मुख्यमंत्री योगी आधितना द्वारा आदेश दिये गए थे कि जुमे की नवाज को लेकर सुरक्षा विवस्था में किसी प्रकार की चूट ना की जाए क्योंकि इसका खाम्याजा पिछले शुक्रवार को कानपूर में देखने को मिल आज चाक चोबंद विवस्थाओं के बीच यहां सकुसल नवाज संपन हुई है आगे भी आपको जानकारी उपलब्द कराते रहेंगे देखते रहें जी नहीं